नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king, मैं हूं सोहन शर्मा और आज मैं आपके साथ share Karunga Rajasthan के प्रसिद्ध गोंद के लड्डू। ये जो लड्डू है ना, Rajasthan के अंदर सर्दी आते ही बन जाते हैं, ढेरों बनते हैं, खूब सारे बनते हैं, क्योंकि उनका नाश्ता यही है, मूंग दाल के लड्डू और गोंद के लड्डू। सर्दी में मस्त रहते हैं खा पी के एकदम। तो इससे आपके अगर कमर दर्द, सर दर्द, बदन दर्द, घुटनों का दर्द और थकान, कमजोरी, खून की कमी है तो ये बहुत ही आसानी से पूरी करता है। तो जरूर बनाइए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। देखिए ये मैंने 200 ग्राम बादाम लिए हैं, ये सौंठ का पाउडर एक बड़ी चम्मच, जिंजर पाउडर, और ये 150 ग्राम पिस्ता साबुत, और ये पीपली, इसको कोई पीपल भी बोलते हैं, पीपली बोलते हैं। ये दस बारह मैंने ली है साबुत, इसको कूट के बारीक करना है। और ये है 150 ग्राम गोंद। गोंद आपको जो भी पसंद हो, जो भी ज्यादा फायदा करे वो लेके आए, 150 ग्राम है। और ये एक छोटी चम्मच काली मिर्च कुटी हुई। तो चलिए शुरू करते हैं। गोंद को देखिए मैंने छोटा कर लिया, बड़ा था, अगर सीला है तो थोड़ा धूप दे दीजिए। और गोंद को थोड़ा छोटा करके इस तरीके से 200 ग्राम डेढ़ सौ ग्राम गोंद है ये, इसका मैंने छान लिया। ये जो पाउडर है बाद में काम में लेंगे, इसको निकाल लेना है और गोंद को अलग बर्तन में रख लेना है। इधर मिक्सी का जार लिया, उसके अंदर 200 ग्राम बादाम और 150 ग्राम पिस्ता मैंने डाल दिया। इनको दरदरा पीसना है आपको, बिल्कुल बारीक नहीं करना है। देखिए मैंने पीस लिया है इस तरीके का दरदरा, आपको मोटा मोटा मोटे मोटे पीसेस में आपको इस तरीके से दरदरा पीस लेना है। रेडी है। इधर मैंने गैस जलाई मीडियम आंच पे, एक हैवी पैटर्न की कढ़ाई चढ़ाई है जिसके अंदर मैं डाल रहा हूँ अभी देसी घी। घी जरूरी है यहाँ पे, क्योंकि मैंने गोंद ज्यादा लिया, ड्राई फ्रूट ज्यादा लिया, तो घी भी थोड़ा ज्यादा यूज होगा। तो मैं 150 ग्राम घी डाल रहा हूँ, मैंने 300 ग्राम घी लिया है, 150 ग्राम घी अभी डाल रहा हूँ मैं गोंद फ्राई करने के लिए। तो जैसे घी गर्म हो जाए अच्छा सा, तो गोंद आपको थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके से फ्राई करना है आपको। गोंद अगर गीला नहीं होगा तो बहुत ही आसानी से फ्राई हो जाएगा, गीला होगा तो अंदर से चीटा रह जाएगा, ध्यान रखिए। गोंद गोंद को थोड़ा पहले धूप वूप में दे, दे लीजिए और इस तरीके से आपको गोंद को निकाल लेना है। मीडियम आंच पे आपको फ्राई करना है गोंद को, ध्यान रखिएगा, तेज आंच पे नहीं करना है, नहीं तो काला हो जाएगा। इस तरीके से आपको सारा गोंद फ्राई करके रेडी कर लेना है। देखिए फिर से मैं बता देता हूँ आपको, थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके से गोंद आपको डालना है इसके अंदर, और गोंद जब एकदम फूल कर ऊपर आ जाए तब आपको इसको निकाल लेना है। तो मैंने फिर से थोड़ा गोंद और डाल दिए और इस तरीके से देखिए चला रहे हैं मैं। मीडियम आंच पे गैस को रखना है आपको, मीडियम हाई मीडियम हाई रख सकते हैं, ओवर गर्म नहीं होना चाहिए घी। जैसे गोंद फूल के ऊपर आ जाए और ये बब्बल्स बंद हो जाए तो समझ लेना गोंद एकदम पक गया है। तो इस तरीके से आपको कोई जालीदार छलनी से, लोहे की जो जालीदार छलनी है उससे निकाल लीजिए। इस तरीके से सारा गोंद फ्राई कर लीजिए। अब देखिए कितना घी यूज हो गया गोंद के अंदर। तो अब घी इसके अंदर मैं और डाल रहा हूँ। आधा कप हमारे पास घी और था जो 150 ग्राम और है, ये थोड़ा कप बड़े साइज का है इसलिए इसके अंदर 300 ग्राम घी आ गया, मैंने तोल के लिया है। तो ये माप परफेक्ट है, ध्यान रखिएगा। मैं आपको तोल से भी बता रहा हूँ, कप से भी बता रहा हूँ। तो ये मैंने पूरा 300 घी ग्राम घी यहाँ पे ले लिया, आधा कप और डाल दिया। और ये 200 ग्राम आटा है, इस कप से एक कप है। दूसरा वाला जो नॉर्मल कप है उसमें नहीं होता, लेकिन इस कप से एक कप 200 ग्राम मैंने तोल के लिए अच्छे से भर के इसको मीडियम आंच पे आपको सुनहरा ब्राउन कलर का करना है, हाई।
Low medium low low medium low medium आंच पे, कभी धीमी आंच पे, कभी थोड़ा सी तेज कर दिया। इस तरीके से आपको इसे सेक सेकना है। अच्छा सुनहरा ब्राउन होने तक घर के अंदर खुशबू आने लग जाएगी आटा सेकने की। पड़ोसी भी पूछेंगे आज क्या बना रहे हो भाई। <laughs> तो देखिए सेकते सेकते ये सुनहरा ब्राउन कलर का हो गया। अब ये आपको क्या करना है, आपके पास जो गोंद का जो पाउडर बचा था वो इसके अंदर डाल देना है, वो भी फूल जाएगा और काम भी आ जाएगा। ध्यान रखिए, ये देखिए। चलिए गोंद का जो पाउडर है इसको थोड़ा ऐसे फैला के डालना है, एक जगह नहीं डालना है, नहीं तो लम्स बन जाएगा। तो इस तरीके से आप चलाइए जल्दी से इसको, और ये देखिए कैसे फूल गया है, आटा ही फूल गया। और अब हमारे पास कूटी हुई काली मिर्च है एक छोटी चम्मच, वो भी हम डाल देते हैं, इसके अंदर पक जाएगी। और हमारे पास जो सौंठ का पाउडर है, ड्राई जिंजर पाउडर, एक बड़ी चम्मच वो भी डाल दिया। और ये पीपली, ये ऑप्शनल है, आप अगर डालना चाहे तो डाल सकते हैं। और, और एक छोटी चम्मच डाल दिया। और ये अजवाइन एक छोटी चम्मच, ये डालना जरूरी होता है लड्डू के अंदर, ताकि लड्डू डाइजेस्ट अच्छे से होए और एसिडिटी वगैरह ना होए, और ये फायदा भी बहुत करती है। तो आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसे भी स्किप कर सकते हैं। और अब हमारे पास जो ड्राई फ्रूट्स जो दरदरा पीसा हुआ था, पिस्ता, बादाम, तो आप चाहे तो यहाँ पे सूखे नारियल को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, और आप चाहे तो काजू वगैरह भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप ड्राई फ्रूट्स और भी यूज कर सकते हैं, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। और मगज वगैरह भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब इसको हमें करीब पांच मिनट धीमी आंच पे इस तरीके से पकाना है साथ में, ताकि ये चीजें भी अच्छे से पक जाए, कच्चापन ना रहे इसके अंदर, इस तरीके से चलाते हुए। तो पीपली आप चाहे तो डाल सकते हैं, बहुत फायदा करती है इतनी सी अब लड्डू के अंदर, और लड्डू का टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है इसके अंदर। तो आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और बच्चा होने के बाद जो लड्डू खाते हैं वो ये वाले ही लड्डू है जो इस तरीके से बनते हैं, तो आप वहां भी इस लड्डू को बना सकते हैं। देखिए पांच मिनट बाद पूरी तरीके से सब चीजें सीख गई है, तो उतार लिया मैंने। उतारने के बाद भी आपको इसे चलाना नहीं तो कढ़ाई गर्म होती है, नीचे से हमारा जो ये मिश्रण है ये जल सकता है। तो इसको पांच मिनट ठंडा होने देते हैं, दो मिनट चलाता रहा, उसके बाद पांच मिनट ठंडा होने देते हैं। ज्यादा ठंडा नहीं करना है इसको, पांच मिनट ठंडा हो गया, हमारे हाथ बर्दाश्त कर सके, सर्दी है इसलिए जल्दी ठंडा हो जाता है। और ये है गुड़ वाली शक्कर, Rajasthan के अंदर खूब मिलती है ये। अगर आपको ना मिले तो आप गुड़ को कद्दूकस करके ले सकते हैं, ये बहुत फायदा करती है। खून मतलब गुड़ ही है एक तरीके का जो हमें हमारे जो खून की कमी है उसको पूरा करती है, और सर्दी में गुड़ कितना अच्छा रहता है। ये मैंने डेढ़ कप लिए, क्यों लिए कि इसके अंदर लम्स है, तो हमें एक कप की जरूरत है, करीब 200 ग्राम हमें चाहिए। तो ये इसको थोड़ा सा इसे चूड़ लेता हूं और इसको माप लेता हूं मैं। एक कप हमें परफेक्ट ये चाहिए। एक कप मैंने इसके अंदर डाल दिया और ये आधा कप देखिए इसके अंदर लम्स निकल गए, इसको मैं बाद में काम में ले लूंगा, इसके अंदर नहीं और कोई सामान के अंदर। तो 200 ग्राम मैंने गुड़ की शक्कर डाल दी है। अब हमारे पास जो फ्राई गोंद था वो डाल दिया मैं। आप चाहो तो इसके अंदर गुड़ की चाशनी बनाकर भी डाल सकते हो। कुछ दिन पहले मैंने इम्यूनिटी बूस्टर लड्डू बनाए थे, उसके अंदर गुड़ की चाशनी डाली थी। वो वीडियो आपको वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा, वो देख के चाशनी कैसे बनानी है वैसे भी डाल सकते हो, नहीं तो गुड़ को क्रश करके भी डाल सकते हो, नहीं तो तगार बूरा शुगर चीनी होती है जिसको तगार कहते हैं, बूरा भी कहते हैं, वो भी आप डाल सकते हो 200 ग्राम। और यहाँ मैं इसके अंदर थोड़ी सी केसर की 20 25 30 पत्तियां डाल रहा हूँ ऐसे चूर के। आप चाहो तो यहाँ इलायची पाउडर भी डाल सकते हो, लेकिन हमें केसर का फ्लेवर पसंद है तो केसर डाल रहे, केसर की पत्तियां। और इसको अच्छे से मिला लेना है और फिर इसके लड्डू बांध लेने हैं। यहाँ आप ध्यान रखिएगा, ड्राई फ्रूट्स अगर कम ज्यादा हो, होते हैं तो घी है ना थोड़ा कम भी पड़, आपने कोई ड्राई फ्रूट्स और ले लिया तो घी कम हो गया तो लड्डू लास्ट में बंधेंगे आराम से नहीं। इस तरीके से आपको लड्डू बांधने अच्छे से दबा के, अगर लड्डू नहीं बंधे तो थोड़ा सा घी यहाँ पे आपको लास्ट में और ऐड कर लेना है। ध्यान रखिएगा लड्डू को इस तरीके से अच्छे से दबा के, क्योंकि गोंद के अंदर घी है तो वो दबेगा ना तो घी रिलीज कर देगा और लड्डू अच्छे से बंध जाएंगे। इस तरीके से आपको सारे लड्डू बांध के तैयार कर लेने हैं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। पहली बार चैनल देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन। sardiyon में तंदुरुस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और ये गोंद के लड्डू खाइए, रोज एक लड्डू खाइए और दूध पीजिए इसके ऊपर, बहुत ही एकदम फिट रहेंगे, एकदम तंदुरुस्त रहेंगे। तो बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूं फिर मैं आप सभी से एक नई रेसिपी लेके। तब तक के लिए आप ये लड्डू खाइए और सर्दी में एनर्जी से भरपूर रहिए।